आज हम लोग class 9 के geography chapter 1 भारत का आकार और स्थिति के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग चैप्टर शुरू करने से पहले कुछ बेसिक के बारे में जानना ज़रूरी है, ताकि आप आसानी के साथ जो मैप है वो समझ पाएंगे। इसके लिए हम सबसे पहले क्या होता है, मैप को समझने के लिए हमें सबसे पहले जो दिशा का ज्ञान होता है, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो चलिए पहले इसको समझ लेते हैं। तो जैसे कि आपको पता होगा कि ये जो राइट का हिस्सा होता है, ठीक है, ये जो राइट साइड का जो हिस्सा होता है, ये राइट साइड का ये वाला भाग को पूरब कहा जाता है। ठीक है, और ये जो लेफ्ट का हिस्सा देख रहे हैं, ये ये आपका हो गया पश्चिम। ठीक है, पश्चिम हो गया। और ये ऊपर का जो हिस्सा है इसे कहा जाता है, ऊपर वाला साइड को कहा जाता है उत्तर। ठीक है, और नीचे वाला साइड को कहा जाता है दक्षिण। ठीक है, तो इस प्रकार से सबसे पहले हम ये जान गए कि पूरब किधर है, पश्चिम किधर है। ठीक है, तो पूरब हो गया ये साइड आपका, इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, ईस्ट कहते हैं, इसको वेस्ट कहते हैं, इसको नॉर्थ कहते हैं, इसको साउथ कहते हैं। ठीक है, पूरब ये हो गया पूरब, ये पश्चिम, ये उत्तर, ये दक्षिण। ये याद रहेगा ना, क्योंकि इसको उत्तर को याद करने का तरीका क्या है, उससे क्या होता है ऊपर और उससे होता है उत्तर, तो ऊपर वाला भाग को हम क्या कहेंगे, उत्तर। ठीक है, और नीचे उत्तर का उल्टा दक्षिण, तो नीचे वाला भाग को दक्षिण कहेंगे। तो इस प्रकार से उत्तर और दक्षिण आधा हो जाएगा। अब हम लोग याद करते हैं पूरब और पश्चिम। तो राइट वाला भाग को हम क्या कहेंगे, पूरब, और लेफ्ट वाला साइड को कहेंगे पश्चिम। तो इस प्रकार से पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण आद हो गया होगा, हमारे ख्याल से आद हो गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं कि जैसे पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण तो हमने सीख लिया। अब हमें सीखना है कि अगर ये पूरब और ये पश्चिम के जो बीच वाला भाग है इसे क्या कहेंगे। तो अगर पूरब और पश्चिम के बीच वाला भाग का नाम देना हो तो सबसे पहले पता है, सबसे पहले हम इसका नाम लिख लेते हैं, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। ठीक है, अब हमें पता करना है कि इसके बीच वाला, इसके बीच वाला का जो जगह होता है, अगर यहाँ पे कोई स्थान रहेगा तो उसे क्या कहेंगे, क्योंकि ये ना तो पूरब में है और ना ही पश्चिम में है, ठीक है, ना ही उत्तर में है, ये बीचों बीच में है। ये ना ही तो पूरब वाले हिस्सा में है और ना ही उत्तर में है, ये बीचों बीच में है। तो बीच वाले हिस्से को हम क्या कहेंगे, तो इसे याद करने का एक तरीका है, आप शुरुआत करेंगे नॉर्थ मतलब उत्तर से, ठीक है, और दूसरा स्टार्ट करेंगे दक्षिण से। बस अगर आपको इस भाग वाला का नाम बोलना हो तो स्टार्ट करेंगे उत्तर से, इधर वाला भी भाग का नाम बोलना हो तो स्टार्ट करना है उत्तर से, और नीचे में एक ये स्पेस और एक ये, ये दोनों जगह का अगर नाम देना हो तो आपको स्टार्ट करना है दक्षिण से, ठीक है। मतलब आपको शुरू में उत्तर और दक्षिण बोलना है। तो अगर हम इस जगह का नाम पूछें तो ये हो गया उत्तर और ये हो गया क्या, पूरब। तो पूरब और उत्तर के बीच में सबसे पहले क्या बोलना है, उत्तर, तो उत्तर पूरब, ठीक है, ईस्ट नॉर्थ। तो इसे उत्तर और पूरब कहेंगे इसके बीच वाला भाग को। अब सेकेंड है कि ये जो आपका था उत्तर और ये क्या था पश्चिम, तो इसके बीच वाला भाग को क्या कहेंगे, उत्तर पश्चिम, ठीक है। और ये वाला भाग जो कि यहाँ पे क्या है, दक्षिण है, तो हम क्या बताए थे, ऊपर में आपको उत्तर से स्टार्ट करना है और नीचे में आपको दक्षिण से स्टार्ट करना है। तो जब दक्षिण से स्टार्ट करेंगे तो ये साइड हमारा क्या है, पूरब, ठीक है, तो दक्षिण पूरब, ठीक है, ये हो गया क्या आपका दक्षिण पूरब। और ये वाला भाग क्या कहलाएगा, ये वाला भाग का नाम आप दे सकते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करना दक्षिण से, तो दक्षिण पश्चिम, ठीक है। तो इस प्रकार से समझ गए होंगे। एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। ये भाग को, ये भाग को क्या कहेंगे, ये क्या है पूरब, ये क्या है उत्तर, ये क्या है पश्चिम और ये क्या है दक्षिण, ठीक है। तो जब इसके बीच वाला भाग का नाम बोलना हो तो हम कहेंगे, स्टार्ट करेंगे उत्तर से, उत्तर पूरब, पहले उत्तर बोलना है फिर पूरब बोलना है, तो ये प्लेस का नाम हो गया उत्तर पूरब। और अगर ये सा ये बीच वाला जगह का नाम बोलना हो तो आपको स्टार्ट करना है उत्तर से ही, तो एक हो गया उत्तर और दूसरा हो गया पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम। इसके बाद है अगर हम यहाँ पे बात करें नीचे में, तो नीचे आपको स्टार्ट करना है दक्षिण से, तो सबसे पहले आपको दक्षिण लगाना है, दक्षिण पश्चिम, ये वाला भाग का क्या नाम हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम, और ये वाला भाग का नाम क्या होगा, दक्षिण पूरब। तो इस प्रकार से आप समझ गए होंगे कि कौन सा जगह पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण होता है और कौन सा प्लेस आपका उत्तर पूरब उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूरब होता है। सो ठीक है, अब चलिए आगे चलते हैं। इसके आगे देखिए हम लोग जो है सो जो ग्लोब का है ना, ग्लोब के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इसको पढ़ने से सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको पढ़ने से पहले आपको कुछ बेसिक नॉलेज जो होता है वो जानना पड़ेगा। अगर बेसिक नॉलेज आपको पता रहेगा तो आप आसानी से मैप को समझ पाएंगे और बिना रटे आसानी से आप लाइफ टाइम याद रख पाएंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए, सबसे पहले आपको पता होगा कि जो ग्लोब होता है, ठीक है, ग्लोब, ठीक है, ये आपका ग्लोब है। तो ग्लोब में एक ये साइड वाला हिस्सा क्या कहलाएगा, अभी आप आपको जस्ट बताया गया है, ये साइड वाले हिस्से को पूरब कहा जाता है और इसे पश्चिम, ठीक है, पूरब पश्चिम, और ये क्या हो गया उत्तर, और ये क्या हो गया दक्षिण। लेकिन अभी हम बात करेंगे पूरब और पश्चिम के बारे में। चूंकि ग्लोब को, ठीक है, एक रेखा जो क्षैतिज होता है, ठीक है, ये क्या करता है कि पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में बांटती है, ठीक है। अब कहने का मतलब यह वह रेखा है जिसका नाम क्या है, जिसे हम लोग कहते हैं अक्षांश रेखा, ठीक है। तो अक्षांश रेखा क्या करता है, अक्षांश एक क्षैतिज रेखा होता है और पृथ्वी पे एक काल्पनिक रेखा होता है, मतलब इससे कल्पना किया गया है, ये रियल में ऐसे पृथ्वी पे कोई रेखा नहीं है, ठीक है, ये काल्पनिक रेखा है। तो जब ग्लोब पे पूरब से पूरब से पश्चिम की ओर खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहेंगे हम लोग, अक्षांश रेखा कहेंगे, ठीक है। ग्लोब पर पूरब से पश्चिम तक खींची गई रेखा को, खींची गई काल्पनिक रेखा को अक्षांश रेखा कहते हैं, ठीक है। अब रही बात की अक्षांश रेखा का जो होता है उपयोग क्या होता है। देखिए अक्षांश रेखा क्या बताता है, अक्षांश रेखा, अक्षांश रेखा जो होता है वो किसी स्थान का अक्षांश धरातल पर उस स्थान की उत्तर दक्षिण की स्थिति को बताता है। मतलब ये आपको दो स्थिति को बताएगा कि आपका प्लेस उत्तर में है या दक्षिण में है, ठीक है। इससे आप उत्तर और दक्षिण के बारे में पता कर सकते हैं, ठीक है। तो ग्लोब के बीच में ये जो रेखा देख रहे हैं ये पृथ्वी को दो भागों में बांटती है बराबर बराबर। तो इसके जो ऊपर वाला भाग होता है, टॉप वाला भाग, ऊपर वाला भाग, जिससे हम यहाँ पे दो टुकड़ों में बांट के रख दिए, ये जो ऊपर वाला भाग है इसे क्या कहते हैं, तो ऊपर वाले भाग को हम कहते हैं उत्तर, ठीक है, और नीचे वाले भाग को कहते हैं दक्षिण। तो जब इस रेखा से, ठीक है, ये जो अक्षांश रेखा है ये जीरो डिग्री पे होता है, इसका मान जीरो डिग्री होता है। अब इसके ऊपर भी आप अगर जाएंगे तो जीरो डिग्री एक दो तीन इस तरह से करते करते हुए बढ़ते जाता है। और इसके अगर नीचे भी देखेंगे तो यहाँ भी आपका एक दो तीन इस प्रकार से डिग्री बढ़ते चला जाता है।
तो दोनों में अंतर क्या है? अंतर यही है कि इसके ऊपर वाले भाग को हम क्या कहते हैं? उत्तर कहते हैं, ठीक है। और नीचे वाले भाग को क्या कहते हैं? तो दक्षिण कहते हैं, ठीक है। इस रेखा के नीचे वाले भाग को हम क्या कहेंगे? दक्षिण कहेंगे। और इसके ऊपर वाले भाग को क्या कहेंगे? उत्तर कहेंगे। तो इस प्रकार से आप देखेंगे ग्लोब को, तो ग्लोब में क्या होता है, बहुत सारे अनेक जो रेखाएं होती है अक्षांश का, इस प्रकार से हम रेखाएं यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं। तो इस रेखा को क्या कहेंगे? ये तो कन्फर्म है कि ये अक्षांश रेखा है। अब इसके बाद ये जो रेखाएं हैं ये अक्षांश रेखाएं तो जरूर हैं, लेकिन इसे हम अक्षांश रेखा नहीं कहेंगे बल्कि उत्तरी अक्षांश रेखाएं कहेंगे। चूंकि ये उत्तर की ओर है इसीलिए इसका नाम रखा जाएगा उत्तरी अक्षांश रेखाएं। और इसके नीचे, ठीक है, इसके नीचे वाले जितने भी अक्षांश रेखाएं हैं इसका नाम दक्षिणी अक्षांश रेखाएं दिया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से नीचे वाले जितने भी अक्षांश रेखाएं हैं इसे हम अक्षांश रेखा नहीं बल्कि दक्षिणी अक्षांश रेखा बोलेंगे। तो इस प्रकार से आपको समझ में आ गया होगा कि अक्षांश रेखा किससे कहते हैं, अक्षांश रेखा के ऊपर वाले भाग को क्या कहते हैं और नीचे वाले भाग को क्या कहते हैं, ठीक है। तो अक्षांश के ऊपर वाले भाग, ठीक है, अक्षांश के ऊपर वाले भाग जो पूरब से पश्चिम तक खींची गई क्षैतिज रेखा जो काल्पनिक होती है, इसे हम कहते हैं उत्तरी अक्षांश रेखा। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं गोलार्ध की, लेकिन गोलार्ध पढ़ने से पहले इसको डिटेल से समझ लीजिए। अब इसका परिभाषा अगर पूछा जाए कि अक्षांश रेखा किसे कहते हैं, तो इसका परिभाषा क्या कहेंगे? इसका परिभाषा ही कहेंगे कि ग्लोब पर, ठीक है, ग्लोब पर पूरब से पश्चिम तक खींची गई रेखा को, खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहेंगे हम? अक्षांश कहेंगे, ठीक है, अक्षांश रेखा कहते हैं। अच्छा, इसका और क्या क्या नाम है? तो इसका दूसरा नाम, इसे भूमध्य रेखा भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि पृथ्वी को, भू मतलब पृथ्वी और मध्य मतलब बीचों बीच, तो पृथ्वी के बीचों बीच है ना, दो बराबर बराबर भागों में बांटती है, इसलिए इसका नाम भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। और तीसरा इसे नाम क्या कहते हैं? तो तीसरा इसका जो नाम है वो है विषुवत रेखा, ठीक है, विषुवत रेखा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विषुवत रेखा कौन सा है, अगर मैप में दिखाने के लिए कहा जाता है तो आप आसानी से दिखा सकते हैं। भूमध्य रेखा कौन है, अक्षांश रेखा कौन है, ये तीनों आसानी से बता देंगे। और हाँ, इसका मान कितना होता है? इसका मान जीरो डिग्री होता है, ठीक है। और इसके ऊपर वाले भाग को उत्तरी अक्षांश रेखा, नीचे वाले भाग को दक्षिणी अक्षांश रेखा। ये क्लियर हो गया। अब बात करते हैं गोलार्ध का, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। तो जैसे आपको पता होगा कि गोलार्ध का मतलब क्या होता है। गोलार्ध का मतलब कोई गोला है उसके आधा भाग को, ठीक है, मान लीजिए ये गोला है, ये गोला है, अब इसका आधा भाग जो कि हम यहाँ पे करके रखे हैं, तो ये आधा भाग क्या हो गया, आधा भाग को हम गोलार्ध कहते हैं। गोले के आधे भाग को गोलार्ध कहा जाता है। तो इस प्रकार से क्या हो गया, जब ये रेखा पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में बांटती है तो दो गोलार्ध बनता है, ठीक है, एक उत्तरी गोलार्ध और दूसरा है दक्षिणी गोलार्ध। अब इसे समझते हैं कि गोलार्ध है ना, गोलार्ध समझ में आ गया होगा। अब समझते हैं कि उत्तरी गोलार्ध क्या होता है और दक्षिणी गोलार्ध। ये हो गया उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। तो उत्तरी गोलार्ध किसे कहते हैं या उत्तरी गोलार्ध होता क्या है, देखिए समझिए पहले। उत्तरी गोलार्ध का मतलब हो गया कि जब अक्षांश रेखा, ठीक है, पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में बांटती है तो इसके ऊपर वाले भाग को उत्तरी गोलार्ध कहते हैं और नीचे वाले भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा गोलार्ध क्या है, उत्तरी गोलार्ध क्या होता है, दक्षिणी गोलार्ध क्या होता है और अक्षांश रेखा किसे कहते हैं, इसका क्या काम होता है, ठीक है। अक्षांश रेखा क्या करता है कि किसी स्थान की उत्तर और दक्षिण की स्थिति को बताता है कि उत्तर में या दक्षिण में। नेक्स्ट है देशांतर। देशांतर क्या होता है, देशांतर को समझते हैं पहले। देखिए ये जो ग्लोब है, ठीक है, ये जो आप ग्लोब देख रहे हैं, इस ग्लोब के ये कौन सा भाग है, उत्तर, और ये कौन सा भाग है, दक्षिण। चूंकि आपको हम पहले ही पढ़ा रखे हैं कि ऊपर वाले भाग को उत्तर कहते हैं और नीचे वाले भाग को दक्षिण कहते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब बात है कि देशांतर क्या होता है, तो इसका परिभाषा आप इस प्रकार से दे सकते हैं कि उत्तर से किसी ग्लोब पर उत्तर से दक्षिण तक खींची गई काल्पनिक रेखा को देशांतर कहते हैं। देशांतर किसे कहते हैं, तो ग्लोब पर उत्तर से दक्षिण तक खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं, देशांतर कहते हैं। अब देखिए देशांतर क्या करता है, देखिए देशांतर का काम क्या होता है, तो आपको इसके पहले बताए थे अक्षांश क्या करता है। किसी भी जगह का जो अक्षांश होता है वो क्या करता है, उस स्थान का उत्तर और दक्षिण की स्थिति को बताता है कि वह प्लेस उत्तर में है या दक्षिण में है। सेम इसी प्रकार से जो देशांतर होता है वो क्या बताता है, देशांतर, किसी स्थान का देशांतर पृथ्वी पर उस स्थान की पूरब और पश्चिम की स्थिति को बताता है, ठीक है, पूरब और पश्चिम की स्थिति को बताता है। अब कहता है नेक्स्ट है, अब इसको समझते हैं। देखिए देशांतर क्या है समझ में आ गया। देशांतर क्या कहता है, तो ये उत्तर सॉरी पूरब और पश्चिम, ठीक है, पूरब और पश्चिम की स्थिति को बताता है किसी स्थान का। तो मान लीजिए पूरब और पश्चिम, तो इसका मतलब जो देशांतर है उन्होंने क्या किया, ये जब उत्तर से दक्षिण की है ना, उत्तर से दक्षिण तक खींची गई काल्पनिक रेखा को देशांतर कहते हैं। इससे क्या बनता है, इसके जो राइट वाला हिस्सा है इसे पूरब अर्थात ईस्ट कहा जाता है, और इसके लेफ्ट वाला जो भाग है इसे वेस्ट मतलब पश्चिम कहा जाता है, ठीक है। तो याद रहेगा ये राइट वाला हिस्सा क्या है, पूरब है, और लेफ्ट वाला हिस्सा क्या है, पश्चिम है, पूरब और पश्चिम। ये क्या करता है, पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में बांटता है, और बांटने के बाद इसका जो पूरब वाला भाग है क्या कहलाता है, मतलब इसके राइट वाला हिस्सा क्या कहलाता है, पूरब, और लेफ्ट का हिस्सा क्या कहलाता है, पश्चिम। तो इस प्रकार से आपको समझ में आ गया होगा कि देशांतर क्या करता है, तो किसी स्थान की मतलब स्थिति को बताता है कि वो पूरब में है या आपका पश्चिम में है। सो अब देखते हैं कि गोलार्ध, ठीक है। अब देखिए आप किसी ग्लोब में देखे होंगे तो ग्लोब में क्या होता है, इस प्रकार से बहुत सारे जो देशांतर रेखाएं होती है वो खींची गई होती है, ठीक है। देखिएगा मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ये कौन सी रेखा है, तो देशांतर रेखाएं हैं, ठीक है। अब बात है कि ये, ये जो ब्लैक वाला साइन देख रहे हैं, इसके जो राइट साइड है ये कौन सी रेखाएं कहलाएगा, ये सिर्फ देशांतर रेखा कहलाएगा। और ये साइड का जो भाग है इसे हम क्या कहेंगे, तो पूर्वी देशांतर कहेंगे। क्या कहेंगे, पूर्वी देशांतर। लेकिन अगर लेफ्ट वाला हिस्सा की बात कहें तो लेफ्ट वाला का जो भाग होता है इसे हम कहते हैं पश्चिमी देशांतर। चूंकि आपको पहले बता दिए थे कि राइट वाला भाग क्या है, पूरब, और लेफ्ट वाला भाग क्या है, पश्चिम। तो जब देशांतर रेखाएं खींची जाती है किधर, पूरब साइड, तो इसे पूर्वी देशांतर रेखाएं कहेंगे। और अगर पश्चिम साइड खींची जाती है तो इसे क्या कहेंगे, पश्चिमी देशांतर रेखाएं। और ये सिर्फ कहलाएगा आपका देशांतर रेखा। इसका भी मान क्या होता है, जीरो डिग्री होता है। और हाँ, आपको हम एक चीज़ बता देते हैं कि जो देशांतर की रेखा है जो यहाँ पे जीरो डिग्री होता है, ठीक है, तो इस वाले भाग को क्या कहते हैं, इसे ग्रीनविच रेखा भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? ग्रीनविच रेखा, ठीक है, इसे ग्रीनविच रेखा भी कहा जाता है। अब क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ जो ग्रीनविच रेखा है इसको इसलिए कहा जाता है चूंकि यहाँ से आपको पता होगा कि ये इंग्लैंड के ग्रीनविच शहर से गुजरती है। देशांतर रेखा जो जीरो डिग्री होता है ये इंग्लैंड के ग्रीनविच शहर से होकर के गुजरती है, इसीलिए इसका नाम ग्रीनविच रेखा कहा जाता है। यहाँ तक आप समझ गए देशांतर क्या होता है, देशांतर किसे कहते हैं, ग्रीनविच रेखा किसे कहते हैं, ठीक है। और इसके राइट वाले साइड को क्या कहेंगे? पूर्वी, और लेफ्ट वाले साइड को पश्चिमी, ठीक है। और अगर गोलार्ध में कहना हो तो ये क्या कहलाएगा? पूर्वी गोलार्ध। ये क्या कहलाएगा? पश्चिमी गोलार्ध। ये वाला भाग पूर्वी गोलार्ध, ये वाला भाग क्या कहलाएगा? पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। यहाँ पे हम दूसरा भी चित्र दिखा देते हैं आपको। देखिए ये आपका हो गया उत्तर, ये हो गया दक्षिण। तो उत्तर से दक्षिण तक मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहेंगे? हम कहेंगे देशांतर। अब देशांतर के राइट साइड, ठीक है, ये राइट वाला पार्ट, ये राइट साइड क्या कहलाएगा? तो ये कहलाएगा आपका पूरब, यही ना, पूर्वी गोलार्ध, पूर्वी देशांतर रेखा है, ये साइड हो गया। अब ये साइड अगर बात करें लेफ्ट, तो लेफ्ट में क्या है? तो आपका है पश्चिमी देशांतर रेखाएं। अगर रेखा है तो पश्चिमी देशांतर रेखा है। लेकिन अगर हमें गोलार्ध कहना हो तो ये वाला पूरा भाग, ठीक है, ये वाला पूरा भाग क्या कहलाएगा? तो पश्चिमी गोलार्ध कहलाएगा। ये वाला पूरा भाग क्या कहलाएगा? तो कहलाएगा आपका पूर्वी गोलार्ध, ठीक है। इसी प्रकार से होता है आपका जो हम लोग पढ़े थे अक्षांश रेखा में, वहाँ भी इसी प्रकार से था, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। पूरा भाग, ये पूरा भाग कहलाएगा, याद रखिएगा, ये पूरा भाग है पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। अगर देशांतर रेखाएं की बात करें तो ये रेखा दिखा देते हैं आपको खींच की, ये है पश्चिमी देशांतर रेखाएं। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हम लोग पढ़ेंगे गोलार्ध के बारे में। जिसे हमने पहले बताया था, जो गोलार्ध होता है, ठीक है, वो गोले के आधे भाग को गोलार्ध कहते हैं या कहा जाता है, ठीक है। और अक्षांश और देशांतर पृथ्वी को चार भागों में बांटती है, ठीक है। आप दिखाते हैं आपको कैसे, जैसे अभी आपको पहले बताए थे, ये ग्लोब है और इस ग्लोब में पूरब से पश्चिम तक खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहेंगे? अक्षांश कहेंगे।
और उत्तर से दक्षिण तक खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहेंगे? तो इसे कहते हैं हम लोग देशांतर कहते हैं। तो एक और अक्षांश रेखा इधर से दो भागों में बांट रही है और एक इधर से आप देशांतर रेखाएं इस ये भी क्या कर रहा है, एक ये साइड ये साइड दो भागों में बांट रही है। तो इस प्रकार से कुल कितना हो गया? तो कुल चार भाग हो गया, वन टू थ्री फोर। ठीक है, अच्छा से ड्रॉ कर लेते हैं। ऐसे यहाँ पे हम ड्रॉ करके ऑलरेडी रख दिए हैं, एक दो तीन चार, ये चार भागों में बांटती है। तो अक्षांश और देशांतर रेखाएं मिल करके पृथ्वी को चार भागों में बांटती है, मैंने देख लिया। अब हमें देखना है, चूंकि हम लोग तो पढ़ लिए कि ये वाला पार्ट आपका क्या कहलाएगा, तो ये वाला पार्ट आपका है उत्तर और ये है दक्षिण, ये है आपका पश्चिम और ये क्या है आपका पूरब। तो पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण हो गया कंप्लीट। और मैंने ये भी बताया था कि अगर इसके बीच वाला भाग, अगर आपका प्लेस यहाँ ना होकर ये बीचों बीच वाले जगह में हो, तो आप उस प्लेस को क्या कहेंगे कि पूरब में या पश्चिम में या उत्तर या दक्षिण में। तो इसमें आपको कोई डाउट होने की जरूरत नहीं है, सारा कन्फ्यूजन हम आपको दूर पहले से ही कर दिए हैं। क्या बताए थे आपको, ऊपर से शुरू करना, ऊपर में क्या है, नॉर्थ मतलब उत्तर है। तो अगर ये दोनों साइड के हिस्से को कहना हो तो एक आपको शुरुआत में एक ये बोलना उत्तर, और उसके बाद अगर ये वाला हिस्सा बोलना हो तो आप उत्तर के बाद पूरब, और अगर ये भाग लेना हो तो उत्तर के बाद पश्चिम। तो इस प्रकार से इसके बीच वाला भाग का नाम आप याद कर लिए होंगे। ये हो गया उत्तर पश्चिम, क्योंकि यहाँ पे उत्तर है और पश्चिम है, जिसके बीच वाला जगह क्या हो जाएगा उत्तर पश्चिम। यहाँ पे उत्तर है, यह पूरब है, जिसका बीच वाला जगह क्या हो जाएगा उत्तर पूरब। और इसके बीच वाला जगह का नाम क्या होगा, तो ये हम बताए थे नीचे में आपको साउथ से शुरू करना मतलब दक्षिण से शुरुआत करना है, तो ये दक्षिण पूरब, ये वाला जगह क्या होगा तो दक्षिण पश्चिम। क्लियर है? ये आपको इसलिए बता दिया जा रहा है क्योंकि अगर यहाँ आप नहीं समझेंगे तो जैसे हम आपको ग्लोब दिखाएंगे कि भारत कहाँ पे स्थित है तो आपको वहाँ पे समझ में नहीं आएगा, इसीलिए यहाँ पे हम आपको चार टुकड़ों में बांट करके दिखा दे रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, आप ग्लोब को समझिए। ग्लोब को समझने से पहले जितना बेसिक था मैंने सारा बता दिया, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं ग्लोब को थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं।
आपको यहाँ पे डॉट डॉट करके एक रेखा दिखता होगा, देखिएगा ये डॉट डॉट जो रेखा है ये सीधा आपका यहाँ तक आया है, ठीक है। और एक ऊपर से भी देशांतर रेखा जो हमने पहले बताया था, तो ये हो गया हमारा देशांतर और ये हो गया हमारा अक्षांश। यहाँ देख लीजिएगा जीरो डिग्री में है, ये भी आपका क्या है, जीरो डिग्री में, ठीक है। और हाँ, अगर आपसे पूछा जाए कि जो अक्षांश रेखाएं होती है वो किधर से किधर खींची जाती है, तो आपको याद रखना है ये क्या है, पूरब, ठीक है। तो पूरब से पश्चिम की ओर, ठीक है, पूरब से पश्चिम तक खींची जाती है। और अगर देशांतर पूछा जाए तो उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाती है, ना कि दक्षिण से उत्तर, उल्टा नहीं खींचना है, बल्कि ये उत्तर से दक्षिण खींची जाती है। तो इस प्रकार से आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे आप आसानी से समझ जाएंगे। देखिएगा कि ये वाला भाग और ये वाला भाग, अक्षांश और देशांतर दोनों मिलकर के पृथ्वी को चार भागों में बांट रही है। अब हमने जो बताया था वो अभी आपको काम में आ जाएगा। क्या बताया था कि ये वाला हिस्सा पूरब है, ये उत्तर है, ये और ये क्या है, पश्चिम है, और ये क्या है, दक्षिण है। तो हमारा भारत कहाँ है, अब थोड़ा सा जूम करके देख लीजिए। अब देखिए ये तो देशांतर है और ये हमारा अक्षांश है, ठीक है। तो हम क्या बताए थे, जो देशांतर के राइट वाला हिस्सा ये क्या होता है, ये होता है पूर्वी गोलार्ध होता है, और जो लेफ्ट वाला भाग होता है देशांतर के लेफ्ट में जो भाग होता है वो होता है पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। यहाँ जगह नहीं होगा, लिखने में दिक्कत होगा, इसलिए यहाँ पे हम डब्लू से लिख देते हैं, ठीक है, वेस्ट मतलब पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। ये इस प्रकार से दो टुकड़ों में बांटा तो ये साइड क्या हो गया, पूर्वी, और ये हो गया पश्चिमी। अब जरा सा गौर कीजिए, इधर से जो अक्षांश रेखा है ये क्या कर रहा है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आप आसानी से समझ आएंगे। ये वाला जो भाग है ये, इसको मिटा लेते हैं। अब हम लोग सिर्फ इससे अक्षांश रेखाएं खींच लिए हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी खींचा हुआ, लेकिन हम थोड़ा सा आपको हेडलाइट करके दिखा रहे हैं। अब मैंने क्या बताया था, ऊपर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला भाग दक्षिणी गोलार्ध। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे। तो आप अगर हम अगर स्टार्ट करते हैं अक्षांश रेखा से, तो अक्षांश रेखा का ऊपर में है क्या, भारत। इसका मतलब उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। भारत किस गोलार्ध में स्थित है, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। अगर आप मैप समझ में आ गया होगा आपको तो आप लाइफ टाइम नहीं भूलेंगे कि भारत उत्तरी गोलार्ध में है या दक्षिणी गोलार्ध में है, ठीक है।
मैं प्रॉमिस करता हूँ अगर आप अच्छे से मैप को समझ जाएंगे तो आप लाइफ टाइम याद रख लेंगे, आपको रटने की ज़रूरत कभी नहीं होगा और आप आसानी से geography को समझ पाएंगे और पढ़ने में मज़ा भी आएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम देख लिए कि अक्षांश रेखा का ऊपर वाला भाग में भारत है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही हुआ कि जो भारत है वो किस गोलार्ध में है? उत्तरी गोलार्ध में है। चूँकि ये अक्षांश के ऊपर वाले भाग में, नीचे वाले भाग में होता तो दक्षिणी गोलार्ध में होता, तो भारत आपका उत्तरी गोलार्ध में। हाँ, अगर आपसे पूछा जाए कि ऑस्ट्रेलिया किस गोलार्ध में है तो ये आपका दक्षिणी गोलार्ध में है। ठीक है, उत्तरी अमेरिका या उत्तर अमेरिका किस गोलार्ध में है तो ये आप देख लीजिए। ठीक है, ये भी आपका ऊपर वाला भाग में है तो उत्तरी गोलार्ध होगा। इस लाइन के ऊपर वाला भाग, ये ऊपर वाला भाग सब क्या है? उत्तरी गोलार्ध, और नीचे वाला भाग क्या है? दक्षिणी गोलार्ध। तो भारत किस गोलार्ध में है? उत्तरी गोलार्ध में। ठीक है, अब बात करते हैं देशांतर। ये हो गया आपका देशांतर रेखा। तो देशांतर रेखा के राइट साइड वाला क्या था? पूर्व, और इधर क्या था? पश्चिम। तो अब आप जरा गौर कीजिए, भारत हमारा किस साइड में? पूर्व साइड में। ठीक है, तो कौन सा देशांतर में स्थित है भारत? पूर्वी देशांतर, याद रहेगा। तो इसीलिए अब ये दोनों को मिला दीजिए। ठीक है, देशांतर में क्या है? पूर्वी देशांतर, और गोलार्ध में क्या है? उत्तरी गोलार्ध। तो इस तरह से मिल के क्या हो गया, इस तरह से आपको बता दें कि जो भारत है उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध, ठीक है, ये क्या है? उत्तरी अक्षांश रेखा, ठीक है, और ये हो गया पूर्वी देशांतर, याद रहेगा। अब भारत के मैप में हम लोग देखेंगे भारत की स्थिति क्या है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले याद करने का तरीका हम बता देते हैं। सबसे पहले आपको एक याद रखना है, जो सबसे नीचे साइड में, दक्षिण साइड में आप देख रहे हुए हैं, ये आठ डिग्री चार मिनट लिखा हुआ है। ठीक है, ये आप खुद बताइए कि ये जो आठ डिग्री चार मिनट है ये किस अक्षांश में है, है ना, उत्तरी अक्षांश या दक्षिणी अक्षांश। मैंने क्या बताया था कि जो पूरा भारत है वो पूरा का पूरा भारत आपका उत्तरी अक्षांश में है, क्योंकि जो अक्षांश रेखा है उसके ऊपर वाले हिस्से में कहाँ क्या है? भारत है। तो भारत का थोड़ा सा भाग भी हमारा दक्षिणी मतलब हिस्सा में नहीं आया है, इसीलिए क्या होगा कि ये अक्षांश में आपको याद रखना है कि ये उत्तरी अक्षांश ही होगा, क्योंकि पूरा का पूरा भारत हमारा उत्तरी, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ठीक है, तो उत्तरी गोलार्ध, ठीक है। अब इसको क्या कहेंगे, आठ डिग्री चार मिनट, ये क्या है, उत्तरी अक्षांश, ठीक है। उत्तरी अक्षांश क्यों है, क्योंकि अक्षांश के उत्तर साइड में, इसलिए उत्तर साइड में जो रेखा होता है उसको क्या कहते हैं, उत्तरी अक्षांश। तो उत्तरी अक्षांश वाले हिस्से में है। अब इसके टॉप वाले हिस्से में आ जाते हैं, ये वाला साइड, ठीक है। यहाँ आपको याद रखने का तरीका क्या है, नीचे मैंने क्या बताया था, आठ डिग्री चार मिनट। अब जो मिनट है चार में एक घटा दीजिए, कितना बन गया, तीन। उसके बाद मैंने क्या बताया, आठ डिग्री चार मिनट, तो आठ में घटाइए कितना बन गया, सात। इस प्रकार से आपका क्या बन गया, सैंतीस डिग्री। और तीन को दो से गुना किए, तीन दूना छः, मतलब सैंतीस डिग्री छः मिनट। और ये किस हिस्से में आएगा, गौर कीजिए, ये भी आपका उत्तरी अक्षांश में ही आएगा, ठीक है। अब लोग बात करते हैं, ये था अक्षांश। अब देशांतर की बात करते हैं। चूंकि बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होगा, ठीक है, और कन्फ्यूजन करता होगा कि आखिर मान लीजिए, थोड़ा सा मैं टेढ़ा मेढ़ा ये आप समझिएगा, इंडिया मैप है, तो मान लीजिए कि इंडिया मैप है, तो ये साइड वाला हिस्सा जो है आपने बताया कि उत्तरी अक्षांश हो गया, और ये भी उत्तरी अक्षांश हो गया, और ये देशांतर है, ये देशांतर, तो कैसे है ना, ये साइड देशांतर क्यों नहीं हुआ, ये साइड क्यों नहीं हुआ, ये साइड क्यों हुआ, और ये साइड क्यों हुआ। देखिए सारा कंफ्यूजन आपको दूर कर देते हैं। सबसे पहले फिर हम लोग वहीं आते हैं, ये हो गया आपका, मैंने क्या बताया था, गोलार्ध है ना, ग्लोब। अब मान लीजिए देशांतर है वो उत्तर से दक्षिण की ओर डिवाइड करता है, उत्तर से दक्षिण तक खींची जाती है, तो ये डिवाइड किधर कर रहा है, राइट और लेफ्ट में। तो यहाँ पर आप देखिएगा, तो ये इसके राइट वाला हिस्सा क्या कहलाएगा, देशांतर। चूँकि मान लीजिए यहाँ पे हमारा भारत है, इंडिया है, यहाँ पे है, तो इसका राइट वाला जो हिस्सा है ये क्या है, देशांतर है, है कि नहीं है। और इसके लेफ्ट वाला भाग भी क्या है, देशांतर है। तो इसीलिए इसके राइट वाला भाग देशांतर और लेफ्ट वाला भाग देशांतर होगा। और ये जो देख रहे हैं अक्षांश रेखा क्या करता है, अक्षांश रेखा ऊपर और नीचे दो भाग में बांटती है। तो ऊपर वाला को क्या कहते हैं, उत्तरी अक्षांश, और नीचे वाला को क्या कहते हैं, दक्षिणी अक्षांश रेखा, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे ये जो देखते हैं हम लोग, नीचे वाला भाग क्या हो जाता है हमारा, दक्षिणी अक्षांश, लेकिन यहाँ पे नहीं होगा। अब क्यों नहीं होगा, क्योंकि इंडिया हमारा यहाँ पे है और यहाँ पे पूरा भाग क्या हो रहा है, ये हमारा पूरा भाग है उत्तरी अक्षांश। जब पूरा भाग उत्तरी अक्षांश है, जब पूरा इंडिया हमारा उत्तर में है, तो आखिर ये हमारा दक्षिण में कैसे होगा। जब इंडिया का मैप यहाँ नीचे आता, ये नीचे वाला साउथ वाला जो भाग है ये नीचे आता, तो हम कह सकते थे कि ये हमारा क्या है, दक्षिणी अक्षांश रेखा, लेकिन ऐसा नहीं है।
चूंकि पूरा का पूरा जो भाग है, ठीक है, वो हमारा कहाँ है, तो वो है आपका ये साइड में उत्तरी अक्षांश में। इसीलिए जब भी हम उत्तरी अक्षांश की बात करेंगे तो ये भी उत्तरी अक्षांश और ये भी उत्तरी अक्षांश, ठीक है। हाँ, देशांतर की बात करें तो सिर्फ पूर्वी देशांतर होगा। क्यों होगा? क्योंकि देशांतर में देखा जाए तो पूर्वी देशांतर मतलब ये जो राइट साइड का जो भाग है ये देशांतर का भाग है। क्योंकि देशांतर राइट और लेफ्ट दो भागों में बांटा है पृथ्वी को, तो ये वाला जो हिस्सा है ये है पूर्वी और ये है पश्चिमी। तो पूरा का पूरा भारत किधर है? पूर्वी देशांतर में स्थित है। तो हमारा ये देशांतर पूर्वी होगा और ये भी क्या होगा? पूर्वी होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। हम लोग फिर से पढ़ लेते हैं। मैंने क्या बताया था, नीचे क्या है? उत्तरी अक्षांश रेखा। तो उत्तरी अक्षांश रेखा नीचे से स्टार्ट करेंगे, आठ डिग्री और चार मिनट है, तो ऊपर में कितना होगा? ऊपर में चार में एक घटा दीजिए, चार में घटाएंगे कितना बचेगा? तीन बचेगा, ठीक है। और आठ में घटाएंगे कितना बचेगा? सात बचेगा, और तीन को दो से गुना करेंगे छः होगा, ठीक है, छः। तो इस प्रकार से बन गया सैंतीस डिग्री छः मिनट। तो सैंतीस डिग्री छः मिनट ये भी आपका क्या होगा? उत्तरी अक्षांश यहाँ पे होगा। अब नेक्स्ट है देशांतर की बात करते हैं। अगर देशांतर की बात करें, यहाँ के बाद आप यहाँ चलाइए, यहाँ पे क्या बताया था? सैंतीस डिग्री और छः मिनट। तो सैंतीस डिग्री छः मिनट में आप यहाँ पे ले लीजिएगा छः और सात, ठीक है, और बीच में बैठा दीजिएगा आठ। अभी क्या बन गया? अड़सठ डिग्री सात मिनट। इस प्रकार से आध हो जाएगा हमारे ख्याल से। अब एक लास्ट कोना बच रहा है, ठीक है, ये क्या हो गया? अड़सठ डिग्री सात मिनट देशांतर, ठीक है, पूर्वी देशांतर। और ये इसको कैसा याद रखना है, यहाँ पे आप देख रहे हैं आठ, बीच वाला चीज है ना, आठ के बारे में जोड़ी कितना हो गया? नौ, और ये सात का सात उतार दीजिए, संतानवे डिग्री हो गया। और आपको पच्चीस मिनट इसमें याद रखना पड़ेगा, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट। तो इस प्रकार से ये क्या हो गया? संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो अक्षांश और देशांतर क्लियर हो गया, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे क्या, ये जो भारत का आप देख रहे हैं लंबाई, ठीक है, ये जो लंबाई देख रहे हैं, ये लंबाई कितना है? तो बत्तीस चौदह किलोमीटर। इसको ऐसे पढ़ना है, बत्तीस चौदह किलोमीटर, तो याद रहेगा, ठीक है, बत्तीस चौदह किलोमीटर। और अगर ये चौड़ाई की बात की जाए तो चौड़ाई कितना है? उनतीस तैंतीस किलोमीटर, जो कि मैप में लिखा हुआ है, आपको दिखाई दे रहा होगा। इसके बाद हमें क्या पढ़ना है, हमने क्या क्या पढ़ लिया, इसका लंबाई कितना है, चौड़ाई कितना है। इसके बाद आपको पता होगा इसका क्षेत्रफल कितना है, तो बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है, ठीक है।
अब यहाँ पे एक और रेखा आपको दिखता होगा, जो कि इसे कहते हैं हम लोग कर्क रेखा, ठीक है। ये आपका हो गया कर्क रेखा। ये लगभग भारत का जो मैप है ये लगभग दो बराबर भागों में बांटता है, मतलब पूरा भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप खुद देख लीजिए इसको, ये पूरा पूरा नहीं बांटता है, लेकिन फिर भी लगभग कह सकते हैं कि लगभग भारत को दो बराबर बराबर भागों में बांटती है, ठीक है, जो कर्क रेखा है। अब कर्क रेखा से कौन-कौन जो शहर है गुजरती है, इसको हम लोग नेक्स्ट आगे पढ़ेंगे, अभी फिलहाल यहीं तक। इसके बाद है भारत की सीमा रेखा, ठीक है। भारत की सीमा रेखा के बारे में अगर बात की जाए तो आपको बता दें कि दो तरह की सीमा रेखाएं बनती हैं, एक है स्थलीय सीमा और दूसरा है जलीय सीमा रेखा। तो स्थलीय सीमा रेखा और जलीय सीमा रेखा है ना, इसके बारे में हम लोग भी पढ़ेंगे। तो अभी आप देख रहे होंगे ये जो मैप है, इसके जो वाइट का जो हिस्सा है, पार्ट है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे बाउंड्री कर देता हूँ ताकि आप आसानी से समझ पाएंगे। तो मैंने ये जो रेड कलर से बाउंड्री किया है, ये वाइट कलर का जो जितना सारा पार्ट देख रहे हैं, इधर जो स्पेस जगह है, ये क्या है, ये बनाता है स्थलीय सीमा रेखा, ठीक है। चूँकि मान लीजिए इसके बगल में पाकिस्तान है, तो भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा बनेगा, स्थलीय सीमा रेखा। क्यों बनेगा? क्योंकि इसके बीच में कोई भी समुंदर नहीं है, ना ही कोई महासागर है, ठीक है, जल नहीं है, ठीक है, इसलिए यहाँ जलीय सीमा रेखा का निर्माण नहीं हो रहा है, यहाँ पे स्थलीय सीमा बन रहा है। अब रही बात जलीय सीमा, तो जलीय सीमा आप देख ही रहे होंगे, ये जो ब्लू कलर दिख रहा है, ठीक है, ये ब्लू कलर, ये पूरा भाग, ये ब्लू कलर का जो भाग देख रहे हैं, ये आपका बनाता है जलीय सीमा रेखा, ठीक है। तो अब बात है कि स्थलीय सीमा रेखा लगभग कितना है भारत में, तो स्थलीय सीमा रेखा आपका है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। भारत का स्थलीय सीमा रेखा पूछा जाए तो आप आसानी से बता देंगे पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। और अगर जलीय सीमा की बात की जाए तो जलीय सीमा रेखा जो है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप समूह को मिलाकर, ठीक है, चूँकि आप यहाँ देख रहे होंगे कि ये जो आपका है अंडमान निकोबार, ठीक है, थोड़ा सा हम यहाँ पे मिटा देते हैं, ये रहा आपका अंडमान निकोबार, ठीक है, ये आपका लक्षद्वीप समूह, ये दोनों को मिलाकर, ठीक है, चूँकि यहाँ से तो हमारा स्थलीय सीमा रेखा बन ही रहा है, लेकिन ये भी हमारा भारत के अंदर में आता है, ठीक है, इसीलिए ये दोनों को मिला करके जो बनता है वो बनता है सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर, मतलब पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है। ये आपका जलीय सीमा रेखा है। ठीक है, अब इसके आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये आप मैप में, मैप छोटा है तो शायद आपको अच्छा से नहीं दिखता होगा, फिर भी मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जो भारत और श्रीलंका के बीच अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक आपका मन्नार की खाड़ी है, ठीक है, और ये दोनों के बीच जलीय सीमा रेखा बनता है। अब रही बात ये दोनों के बीच कौन सा संधि, जो अधिकतर सवाल पूछा जाता है पाक जल संधि के बारे में, इसमें आपको कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इंग्लिश में क्या होता है ना, पी ए एल के, ठीक है, ये लिखाता है, लेकिन यहाँ पे एल क्या होता है कि जो एल का जो साउंड है वो छुप जाता है, ठीक है, हाइड हो जाता है, इसीलिए यहाँ पे इसको इंग्लिश में पाक बोला जाता है, लेकिन एक्चुअली में ये पाल्क है, इसको याद रखिए पी ए एल के से, क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं कि पाक जल संधि का मतलब भारत और पाक के बीच में कुछ ऐसा होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। पाक जल संधि का मतलब सीधा सीधा अर्थ निकलता है कि श्रीलंका और भारत के बीच के संधि को पाक जल संधि कहते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है भारत का दक्षिणी भाग, ठीक है, जो दक्षिण वाला हिस्सा है इसके बारे में हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये जो भाग है ये हमारा क्या है, साउथ, ठीक है, साउथ का पार्ट है। भारत का जो दक्षिणी भाग है वो ये है। इसमें से हमें पढ़ना क्या है, तो आपको पता होगा जो दक्षिणी भाग है इसे हम लोग प्रायद्वीप भी कहते हैं। भारत का जो दक्षिणी भाग है उसे प्रायद्वीप भी कहा जाता है। तो क्यों कहा जाता है ऐसा? इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये वाला जो आप पार्ट देख रहे हैं इसके तीनों ओर पानी ही पानी है, ठीक है, इसके तीनों ओर क्या है, पानी ही पानी है। ये अगर ये आपका साइड देखा जाए, ठीक है, ये साइड और ये साइड, तीनों को तीनों साइड में जल ही जल है, जिसके कारण इसे प्रायद्वीप क्षेत्र भी कहा जाता है भारत के दक्षिणी क्षेत्र को। अब बात आता है हिंद महासागर, ठीक है, कि आखिर इतना बड़ा सागर का नाम है ना हिंद महासागर क्यों रखा गया। तो ये भी बात है, चूँकि हिंद महासागर इसका नाम रहने के पीछे एक वजह है। हिंद महासागर में क्या है कि किसी भी देश का जो तटीय सीमा भारत, भारत के जैसा नहीं है। जिस प्रकार से भारत का जो सीमा रेखा, जो तटीय रेखा है जो बना है हिंद महासागर में, इतना लंबा चौड़ा जो आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा भाग हिंद महासागर है।
इसीलिए कहता है कि हिंद महासागर में किसी भी देश में की तटीय सीमा रेखा है ना भारत जैसी नहीं है, ठीक है। और भारत की इसी महत्वपूर्ण स्थिति के कारण इस महासागर का नाम इसे हिंद महासागर रखा गया है। आप देखिएगा कि दक्षिणी हिस्सा, दक्षिणी हिस्सा जो है ये हिंद महासागर को दो भागों में बांटती है। आपको हम जूम करके दिखा देते हैं। जैसे आपको बता दें, ये जो आप देखते हैं बंगाल की खाड़ी, ये देखते हैं अरब सागर, ठीक है, ये हिंद महासागर ही है, ये हिंद महासागर का ही नाम दिया गया है उसके भाग को। चूंकि ये जो दक्षिणी वाला पार्ट है ये क्या करता है, ये तो पूरा का पूरा हमारा हिंद महासागर है, लेकिन ये हिंद महासागर को दो भागों में बांटने का काम करता है ये जो दक्षिणी हिस्सा है, ठीक है। ये जब दो हिस्सों में बांटता है तो इसका जो ये राइट साइड का जो हिस्सा देख रहे हैं, ठीक है, जो राइट का जो भाग देख रहे हैं ये क्या है, ठीक है, दक्षिण हिस्से के जो पश्चिमी वाला पार्ट को अरब सागर, दक्षिण हिस्से के, है ना, कहने का मतलब दक्षिण हिस्से मतलब ये जो दक्षिणी पार्ट है, ठीक है, इसके पश्चिम वाला भाग, ये तो पूरब हो गया, ये पश्चिम हो गया, तो पश्चिम वाला जो भाग है ये कहलाएगा अरब सागर, ठीक है। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, ये हो गया आपका पश्चिमी, ये हो गया आपका क्या, पूरब। तो पूरब वाला भाग को बंगाल की खाड़ी कहते हैं और जो लेफ्ट वाला भाग है अर्थात पश्चिम वाला भाग को क्या कहते हैं, पश्चिमी भाग को कहते हैं अरब सागर, पूर्वी भाग को कहते हैं बंगाल की खाड़ी। और जो नीचे वाला भाग है ये आपका हो गया हिंद महासागर। देखिए हिंद महासागर लिखा है ना, ये वाला भाग को हिंद महासागर दिया गया है, जबकि ये भी हिंद महासागर ही है, लेकिन हिंद महासागर को दो भागों में ये क्षेत्र बांटने का काम करती है, इसके कारण इसका एक भाग का नाम बंगाल की खाड़ी और एक भाग का नाम अरब सागर रखा गया है, के नाम से जाना भी जाता है। अब आगे पढ़ेंगे हम। अब हम लोग पड़ोसी देश के बारे में पढ़ेंगे, भारत और पड़ोसी देश। तो सबसे पहले आपको बता दें कि भारत में अगर कुल राज्य पूछा जाए तो सभी को पता होगा कितने हैं, 28 हैं। और अगर आपसे केंद्र शासित प्रदेश पूछा जाए तो कितने हैं, 8 हैं। पहले 9 थे, उससे पहले 7 थे, 7 से हुआ 9, 7 से कितना हुआ 9, और फिर घट के हो गया 8। अब ऐसा क्यों हुआ आपको बता देते हैं, चूंकि आपको पता होगा 9 कैसे हुआ था, तो जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांटा था, उसे राज्य का दर्जा जब धारा 370 लगा लागू हुआ तो जो जम्मू कश्मीर राज्य था वो राज्य से हट करके केंद्र शासित प्रदेश उसे बना दिया गया। और जब जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बना तो दो भाग में बटा, एक जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख, जिसके कारण से 7 से 9 हो गए क्या, केंद्र शासित प्रदेश।
अब बात आता है कि फिर आठ कैसे हुआ, ठीक है। तो मान लीजिए एक राज्य गया हमारा, टोटल उनतीस था पहले, अब ये राज्य हट गया तो अब कितना बचा, अट्ठाईस, और ये हट करके दो केंद्र शासित बढ़ गया तो केंद्र शासित प्रदेश हो गया नौ। लेकिन बात आता है कि आखिर फिर आप आठ कैसे हो गया, ठीक है। ये जो आठ है, आठ केंद्र शासित प्रदेश अभी वर्तमान में है। चूँकि आपको हम जूम करके दिखा देते हैं, ये वाला जो आप भाग आप देख रहे हैं यहाँ पे दमन एवं दीव और दादर और नगर हवेली दोनों को मर्ज कर दिया गया, जोड़ दिया गया, ठीक है। ये दोनों को एक कर दिया गया। इसके कारण क्या हुआ, दो में से एक घट गया और अब कितना हो गया, आठ केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। अब आप, अब हम लोग चलते हैं पड़ोसी देश में, ठीक है। चलिए पहले जूम कर लेते हैं। सबसे पहले हम पूर्वी की ओर चलते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे ये आपका पूर्वी हिस्सा है, ठीक है। तो पूरब के साइड में अगर आपसे पूछा जाए कि जो भारत है, भारत के पूरब में, ठीक है, भारत के पूरब में कौन सा देश है, तो म्यांमार है, जो कि आज़ादी से पहले से बर्मा के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और अगर हम देखें, अगर हम बात करें कि भारत के पश्चिम की बात करें, ये तो अब पूरब की बात हुआ, ये आपका रहा पश्चिम, ठीक है। ये पूरा पूरा पश्चिम नहीं है, ये आपका उत्तर और पश्चिम के बीच में है, लेकिन फिर भी पश्चिम में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान हमारा पश्चिम में है, ठीक है। तो ये गया पूरब में क्या बताया, म्यांमार, और पश्चिम में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, और उत्तर में हमारा क्या है, चीन। चूंकि मैंने क्या बताया था, ऊपर वाला भाग उत्तर है, ये वाला भाग पूरब है, ये वाला भाग आपका पश्चिम है और नीचे वाला भाग दक्षिण है। तो उस, तो इससे क्या होगा कि आप आसानी से समझ पाएंगे। तो पूरब में म्यांमार और पश्चिम में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, उत्तर में देखें तो तिब्बत, चीन, है ना, नेपाल, और एक और आता है भूटान, ये आपका है उत्तर में। अब नीचे बढ़ते हैं दक्षिण की ओर। तो अगर दक्षिण में देखें तो एक आपका मालदीव है और दूसरा श्रीलंका। ये दोनों के दोनों क्या हैं, ये द्वीप समूह राष्ट्र हैं। द्वीप समूह राष्ट्र का मतलब जानते हैं ना, इसके तीनों चारों ओर देखेंगे तो पानी ही पानी, इसको द्वीप बोलते हैं। द्वीप का मतलब इसके चारों ओर पानी ही पानी रहेगा और बीच में आपका क्या है, ये प्लेस या कोई देश या कोई जगह है, उसे द्वीपीय देश कहते हैं, ठीक है। तो दो द्वीपीय देश हैं, द्वीप समूह देश हैं, एक श्रीलंका एक मालदीव। तो आपसे पूछा जाए कि दो द्वीप समूह देश का नाम बताएं जो भारत के पड़ोसी देश हैं, श्रीलंका और दूसरा है मालदीव। और पड़ोसी देश तो आपको याद हो गया होगा, आप मैप को अच्छी तरह से देखें, उसे समझने की कोशिश करें और मैप को पढ़ के समझें, रटने की कोशिश कभी ना करें कि उत्तर में ये है, पूर्व में ये है। अगर ऐसे रटेंगे तो भूल जाएंगे और कन्फ्यूजन हमेशा रहेगा और एग्जाम में आप गलत करके चलाएंगे। तो उससे अच्छा है कि आप तीन चार बार मैप को ही देख लें तो बेटर रहेगा हमारे ख्याल से। अब अगर मालदीव की बात करें तो ये मालदीव जो है वो हमारा कहाँ पे स्थित है, देखिएगा ये क्या है, लक्षद्वीप, और लक्षद्वीप के दक्षिण में है ना, दक्षिण में, चूंकि लक्षद्वीप का पूर्व साइड ये हो गया और पश्चिम ये हो गया, उत्तर ये हो गया और दक्षिण ये हो गया, तो नीचे में दक्षिण होगा लक्षद्वीप का, तो दक्षिण में अब अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि लक्षद्वीप के दक्षिण में कौन सा देश स्थित है, तो मालदीव, ठीक है। और अगर पूर्व साइड की बात की जाए तो आपका श्रीलंका आ जाएगा। इस प्रकार से आप मैप को आसानी से देख करके पूरा का पूरा अच्छा से पढ़ें और आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको कुछ होमवर्क दिया गया है, इसे घर में ही करना है आपको। क्वेश्चन है कि भारत में, भारत में कुल कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। दूसरा सवाल, कर्क रेखा किस राज्य से गुजरती है। जैसे मान लीजिए आपको यहाँ जूम करके दिखाते हैं, ये कौन सी रेखा है, ये आपका है कर्क रेखा, ठीक है। तो मान लीजिए जो कर्क रेखा है, आपसे सवाल क्या पूछा गया, आपसे सवाल पूछा गया है कि कर्क रेखा किस राज्य से गुजरती है, तो आप आसानी से ढूंढ सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको जूम करके दिखाते हैं, ये कर्क रेखा है, ये आपका कर्क रेखा है। अब देखिएगा, एक तो यहाँ आपको मिल गया गुजरात, ये आपका मध्य प्रदेश, और तीसरा है छत्तीसगढ़, ये आपका झारखंड, ये आपका पश्चिम बंगाल। ये सब के सब क्या हैं, ये सब के सब हैं आपका जिससे होकर कर्क रेखा जिससे होकर गुजरती है उस राज्य का नाम है। तो आप इस प्रकार से इस होमवर्क को आसानी से मैप के द्वारा कर सकते हैं, ठीक है। और पहला सवाल तो मैंने बता ही दिया था, क्या बताया था कि कुल कितने राज्य हैं, तो अट्ठाईस राज्य हैं। केंद्र शासित प्रदेश कुल कितने हैं, तो केंद्र शासित प्रदेश हमारा टोटल है आठ, अभी वर्तमान की बात करें तो। नेक्स्ट है कि कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा और समुद्री तट को नहीं छूती, वह कौन सा राज्य है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा और समुद्री तट को मतलब समुद्री किनारा को भी नहीं छूती है। तो चलिए हम लोग मैप में ढूंढते हैं, कोशिश करते हैं, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। तो चलिए ढूंढने की कोशिश करते हैं। सवाल मेरा क्या था, कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा मतलब देश का जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है और समुद्री तट को नहीं छूती है।
अब किनारे वाला जो राज्य है उसको आप ध्यान नहीं दीजिएगा, क्योंकि जितने भी किनारे में स्टेट हैं वो सब क्या हैं, मतलब अंतर्राष्ट्रीय सीमा को टच करती है। जैसे मान लीजिए हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान पाकिस्तान का जो सीमा है उससे टच है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से टच है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा मतलब ये हो गया, आपको दिखा देते हैं, ये जो बाउंड्री देख रहे हैं ये आपका क्या हो गया, अंतर्राष्ट्रीय सीमा, ठीक है, ये है अंतर्राष्ट्रीय सीमा। अब खोजिए इसको, हमें पूछा गया कि कौन नहीं छूती है, तो यूपी। तो अगर यूपी की बात करें तो नेपाल का जो बॉर्डर देख रहे हैं ये टच कर रहा है, छू रहा है। कौन नहीं छू रहा है, तो बीच वाला मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आप देखिएगा आपका इसका बॉर्डर ऐसे करके गया है और ऐसे घुमा है, तो मध्य प्रदेश किनारे वाले बॉर्डर को कभी टच नहीं कर रहा है। एक तो हो गया मध्य प्रदेश, और अगर और ढूंढें तो एक आपका तेलंगाना भी हो गया, छत्तीसगढ़, झारखंड। तो इस प्रकार से आप आसानी से मैप को समझ करके देख करके कि कौन सा जो स्टेट है वो ये जो बाहर वाला जो बॉर्डर है इसमें टच नहीं कर रहा है, ठीक है, वो आपको ढूंढ लेना है। चलिए अगला सवाल पढ़ते हैं। भारत के पड़ोसी द्वीपीय समूह देश का नाम बताएं। चलिए इसको भी ढूंढते हैं। द्वीपीय समूह का मतलब क्या बताए थे? द्वीपीय समूह का मतलब ये बताए थे कि जिसके चारों ओर पानी ही पानी हो वैसा देश। तो अगर हम पाकिस्तान देखेंगे तो पाकिस्तान में तो वैसा है नहीं, यहाँ पे कोई महासागर है नहीं, ठीक है, ये तो स्थलीय सीमा है। अब यहाँ पे आप यहाँ से हमारा क्या है, जलीय सीमा बन रहा है, ठीक है। अब इसका नीचे देखिए, यहाँ पे आपको दो मिलेगा, एक श्रीलंका और दूसरा मालदीव। ये दोनों के दोनों ही क्या हैं, द्वीपीय समूह देश हैं जो भारत के पड़ोसी हैं। ये भी क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या है, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा तथा सबसे छोटा कौन है? अगर भारत में देखा जाए तो वह कौन सा राज्य है जो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है और छोटा भी है? पहले सबसे बड़ा को ढूंढते हैं। सबसे पहले आप गौर करके देखिए कि सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसका है, तो आपको आसानी से दिखता होगा ये राजस्थान, इससे बड़ा कोई नहीं है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारा राजस्थान बड़ा राज्य हो गया। और अगर छोटा की बात करें तो सबसे छोटा गोवा होता है, ठीक है, देखिएगा इससे छोटा कोई राज्य नहीं, ठीक है। अब आप ये नहीं कहिएगा, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश को नहीं कहना, क्योंकि आपको राज्य कहा गया, केंद्र शासित प्रदेश नहीं कहा गया, ठीक है। ये दोनों में डिफरेंट होता है, केंद्र शासित प्रदेश और राज्य। जो राज्य से भी छोटा होता है ना उसे केंद्र शासित प्रदेश कहा जाता है। अब चलिए आगे देखते हैं, और कोई सवाल बचा है क्या? क्लियर हो गया। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं।
कहता है भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु को इंदिरा बिंदु कहा जाता है, जो सन 2004 में सुनामी के लहरों के कारण समुद्र में जलमग्न हो गया था। इसके बाद है बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर को भारत की मानक अयामोत्तर माना गया है और अठारह सौ उनहत्तर में स्वेज नहर के खुलने से भारत और यूरोप के बीच की दूरी सात हजार किलोमीटर कम हो गई है। नेक्स्ट है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में दो प्रकार के राज्य थे, ठीक है, एक प्रांत और दूसरा रियासत। ये उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले की बात कर रहा है कि उस समय भारत में इतने सारे राज्य नहीं थे, उसको दो भागों में बांटा गया था, पहला राज्य प्रांत और दूसरा रियासत। तो वायसराय द्वारा नियुक्त अंग्रेज अधिकारी क्या करते थे, प्रांतों पर शासन करते थे, और जो रियासतें होते थे उस पर जो शासन करता था वो स्थानीय शासकों द्वारा किया जाता था। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, यहीं तक आपका कंप्लीट हो गया। तो ये चैप्टर यहाँ पे समाप्त हो गया है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो और आप हमारे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। चूँकि सब्सक्राइब करने का मतलब आप सदस्यता ले लिए, और जब सदस्यता ले लेंगे तो इससे क्या हुआ कि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे वो सबसे पहले आपको मिलेगा और आप ही के लिए वीडियो बनेगा भी, क्योंकि जो देखते हैं उसी के लिए वीडियो बनाया जाता है। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना है और लाइक भी करना है, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमें वीडियो बनाने में उत्साहित करता है। अगर कोई हमारे वीडियो को देखे नहीं और लाइक नहीं करे तो हमारे वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। इसलिए अगर वीडियो अच्छा लगे तभी लाइक करना, सब्सक्राइब करना हो शेयर करना। धन्यवाद। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।